नमस्कार, Zee MEDIA में आपका स्वागत है। डायरेक्ट विद दिनेश में मेरे साथ इस बार हैं बाबा रिटर्न्स, यानी बाबा गुरमीत RAM रहीम जी हमारे साथ हैं। बाबा, सबसे पहले तो Zee MEDIA की तरफ से आपका बहुत बहुत स्वागत।
जी, आपको बहुत आशीर्वाद।
बाबा, आपने एम एस जी वन बनाई, मैसेंजर ऑफ गॉड वन, जो आपका मकसद था संदेश देने का, वो क्या पूरा हो पाया?
जी। जी हाँ, बिल्कुल। एम एस जी वन के लिए जो हमने सोचा था कि पूरे वर्ल्ड में उसका मैसेज आए और लोग खास करके यूथ नशा छोड़ दे, तो वो पूरे वर्ल्ड में मैसेज गया और यूथ नशा, जैसे हम पहले सत्संग करते थे, उससे डबल ट्रिपल आगे नशा छोड़ रहा है।
जी। जी, तो एम एस जी टू बनाने का ख्याल और एम एस जी टू में आप क्या संदेश देना चाहते हैं एम एस जी वन के बाद?
एम एस जी टू एक रियल बेस्ड स्टोरी है जिसको ड्रामाई अंदाज में थोड़ा मोल्ड किया गया है और फाइट सीन स्टंट ऐड किए हैं कि आदिवासियों के एरिया में हम दो हज़ार में गए थे, सन दो हज़ार में, वो बिल्कुल नंगे रहते थे, महुए की शराब पीना, कच्चा मांस खाना, बात बात पे लड़ाई झगड़ा, कत्लो गारत मच जाती थी, भूत प्रेत का साया, बारह तेरह साल के लड़के लड़कियां भागते थे, उनके बच्चे होते थे।
जी। जी। जी।
इसी दरमियान में तीस परसेंट लगभग लड़कियां मर जाती थी और जो बचते थे फिर उनकी शादियां होती थी। तो ये बड़ी अजीबोगरीब रीतियां थी।
जी।
तो हमने वहाँ ईश्वर का नाम, गुरुमंत्र, कलमा, शब्द का जाप करवाया। वो धीरे धीरे लोग चेंज होते गए, हमें एक साल लगा। आज वो पढ़ लिख रहे हैं, वहाँ सी बी एस ई बोर्ड के स्कूल खुले तो वो चेंज हो गए टोटली।
जी।
तो हम सभी जो नौजवान हैं उनको बताने आए हैं कि आप अगर फेल हो जाते हैं, थोड़ा सा नंबर कम आए तो टेंशन में, रिश्ता टूट गया तो टेंशन में, जुड़ गया तो टेंशन में, या तो फिर आप नशा करने जाते हैं, फिल्मों को देखा यार देवदास बन जाओ, या फिर आप सुसाइड की तरफ चले जाते हैं।
जी। जी। जी।
तो अगर जिसे सभ्य समाज जंगली आदिवासी कहता है, अगर वो मंत्रा से बदल सकता है टोटली, तो आप क्यों नहीं बदल सकते?
जी।
ये एक मैसेज इसमें लेके आ रहे हैं।
नक्सलवाद की समस्या एक बड़ी समस्या है, नक्सली आंदोलन है, उसको लेकर ये कहा जाए कि भारत जो है बहुत बड़े पैमाने पर जो है ग्रसित है, तो ये उस तरफ भी मतलब ये संदेश देने की कोशिश है इस मूवी से, मैसेंजर एम एस जी टू से?
जी, नक्सलाइट की तरफ तो नहीं है ये, तो सिर्फ एक सभ्य समाज को ये बताने आए हैं कि जो आदतें होती हैं वो इंसान बदल सकता है अगर उसके अंदर विल पावर आ जाए, आत्मबल आ जाए।
जी। जी। दूसरा बाबा, जो ये भी मूवी एम एस जी टू है, एम एस जी वन आपकी मूवी थी, आप फाइटर, एकदम फाइटर की भूमिका में आप होते हैं, तो मतलब आपको अच्छा लगता है एक्शन रोल करना?
हाँ, हम जब यूथ को चेंज करने के लिए गाने लगे तो हम स्टंट किया करते थे और यूथ को वो स्टंट बड़े पसंद आते थे।
जी। जी। जी।
तो हमें लगा कि फिल्म में भी उन स्टंट को ऐड कर दिया जाए तो हमें लगता है यूथ को बहुत पसंद आएगा। और जैसे एम एस जी वन में हमने वो किया तो यूथ को बेइंतहा पसंद आया। तो इसलिए फिर हमने सोचा कि ये इनको पसंद है तो ये करते रहना चाहिए।
जी। जी बाबा, इस बार मैं आपकी पोशाक भी देख रहा हूँ, उसमें भी काफ़ी मतलब आप यंग, मैंने जैसे कहा कि <laughs> कुछ देर पहले मैं आपसे बात कर रहा था, पिछली बार से भी ज़्यादा यंग लग रहे हैं। तो आपको जो ये ड्रेसेस का जो आइडिया है, जैसे जीन्स के साथ इस तरह कलर कलरफुल टी शर्ट, कहाँ से मतलब आपका अप, अपनी जो ड्रेसेस हैं खुद डिज़ाइन करते हैं, कहाँ से आपको आइडियाज़ आते हैं?
जी बिल्कुल, ये डिज़ाइन हम खुद करते हैं और कलर कॉम्बिनेशन भी हम ही मैच करते हैं कि कुछ नया होना चाहिए, कुछ अलग हटके होना चाहिए, क्योंकि यूथ को ये बहुत पसंद है हमसे।
जी। जी। जी।
अभी हम कई अखबारों या कई चैनलों पे गए तो सब नौजवान जो बच्चे बच्चे बैठे थे, गुरु ये कहाँ से मिलेगी ये वाली शर्ट? <laughs> तो हमने कहा अभी तो कुछ रखा नहीं है, लेकिन हम डिज़ाइन करते हैं। कुछ लड़के लड़कियां वहाँ जो सेवादार होते हैं वो बनाते हैं, हम चेक करते हैं, फिर बताते कि नहीं ये सही नहीं, तो हम उनसे बोलेंगे कि भाई ये सारा यूथ अब चाह रहा है कि ये चाहिए, तो वो कोई ना कहीं ना कहीं उसको रखें। तो इसलिए हम खुद ही बनाते हैं और खुद ही कलर कॉम्बिनेशन चूज करते हैं।
जो मूवी में जो ड्रेसेस हैं वो भी आपने खुद ही डिज़ाइन किए अपने?
जी हाँ, हमने खुद डिज़ाइन किए हैं।
तो बाबा प्रोड्यूसर भी हैं, डायरेक्टर भी है, सिंगर भी हैं, <laughs> एक्टर भी हैं, तो क्या बॉलीवुड के स्टार्स को भी लेने का आपका ये है कि ये कहा जाए कि बॉलीवुड के स्टार्स भी आपकी मूवीज़ में आएंगे?
हाँ, आने वाले समय में जरूर आएंगे, लेकिन इस समय एक है अर्पित रांका, जो महाभारत एक सीरियल चला था अभी जो ख़त्म हुआ था, और उसमें थे दुर्योधन के रोल में, तो वो एक हैं।
जी।
बाकी सब हमने ज़्यादातर यूथ को टाइम दिया है कि वो यूथ आगे आए, अपना टैलेंट दिखाए और फिर उनका रोज़गार बन जाए। तो इस तरह से हमने उनको जोड़ा है।
जी।
आगे एक वेदों को कि वेद महासाइंस हैं, जैसे अवतार फिल्म आई जो हमने देखी अपनी बेटियों के साथ, थोड़ी सी देखी थी, तो लगा कि ये तो हनुमान जी को हाईटेक किया है और ये अवतार बन गया।
जी।
तो क्यों ना हो एक वेदों पे जो महासमुंदर है उस पर एक फिल्म लाई जाए, तो उस पर वो हो सकता है बहुत से स्टार नजर आए।
जी। ये भी सुनने में आ रहा है कि एम एस जी थ्री मतलब तीसरी मूवी भी आप लाने की तैयारी में हैं।
जी हाँ, बहुत से स्क्रिप्ट हमारे पास आई हैं, कॉमेडी हैं, एक ऐसे वॉरियर थे जिन्होंने आतंकवाद को ख़त्म किया था वो भी है।
जी। जी।
तो बहुत सारी स्क्रिप्ट हमारे पास आ रही हैं और हम ज़रूर उसमें काम करेंगे और समाज तक वो मैसेज लेके जाएंगे।
जी।
और रही बात की जो साध संगत है या भक्त हैं जो ऑलरेडी हमसे मिलते थे, तो उनको तो बल्कि उल्टा हो गया, पहले सुबह दो घंटे शाम को दो घंटे था, और जब शूटिंग करते तो सारा सारा दिन उनमें रहते हैं।
जी। जी।
तो जैसे एक शॉट किया कि ठीक है कैमरे एडजस्ट हो रहे हैं, हम दौड़ते उनसे मिल लाते हैं, फिर आ गए, फिर शॉट हुआ, फिर उनसे मिलते हैं।
जी। तो कोई शिकायत नहीं है आपके अनुयायियों की तरफ से?
कभी कोई शिकायत हुई ही नहीं, बल्कि लोग खुश हुए कि ये तो यार सारा दिन ही हमारे बीच रहने लगे गुरुजी, पहले तो कभी कभार होता था।
जी। Love Charger वो काफ़ी हिट हुआ, तो ऐसा कोई सॉन्ग जो आपके दर्शकों को सुना सकें इस मूवी में जो इस एम एस जी टू में हो?
हम्म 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 हम्म।
इसमें कई सॉन्ग फेमस हुए हैं, मेनली जैसे पार्टी सॉन्ग है, द मैसेंजर है।
जी।
तो हम आपको पार्टी सॉन्ग जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है वो आपको सुनाते हैं।
जी।
पार्टी धूमधाम से हो, पार्टी धूमधाम से, पार्टी धूमधाम से हो, पार्टी धूमधाम से मनाओ यारो, पार्टी धूमधाम से हो, पार्टी धूमधाम से, ना गंदी हो शराब ना गंदा हो कबाब, पी के इश्क की शराब, पार्टी धूमधाम से हो, पार्टी धूम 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 हो, पार्टी धूमधाम से।
बाबा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनके कार्यकाल को एक साल से ज़्यादा हो चुका है।
जी जी।
आप भी लगता है उनके जो अभियान चलाए गए जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उससे प्रभावित लगते हैं और स्वच्छता का जो अभियान है, तो आपने भी आश्रम में मुहिम चलाई।
जी जी।
लेकिन आपको लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सही दिशा में और देश के लिए अच्छा काम कर रहे हैं?
हाँ, हमें लग रहा है कि हाँ, जो पहले किसी ने बीड़ा नहीं उठाया वो मोदी साहब ने बीड़ा उठाया है। जैसे बेटी बचाओ आंदोलन हमने 90 से शुरू किया था कि भ्रूण हत्या ना आ, किया करें, तो हमारे पास उनतीस बेटियां आई जिनको हम पढ़ा रहे हैं और स्कूल में उनके माँ बाप का नाम हमारा है। और हम सफाई महाअभियान 2011 में लेके आए, हो पृथ्वी साहब मिटे रोग अभिशाप। तो मोदी साहब जैसे ही आए और उन्होंने ये दोनों ही अपना लिए कि स्वच्छ भारत, बेटी बचाओ आंदोलन और भी बहुत से कार्य हम जो करते थे वो भी, और कुछ उन्होंने अपनी तरफ से बहुत सारे कार्य नए भी शुरू किए हैं।
जी।
तो हमें लगता है कि वो जरूर इस देश का भला करेंगे। समय हर चीज़ को लगता है, इतना बड़ा देश है, बहुत सारी चीज़ें उनको देखनी है, पर हमें लगता है कि उनकी जो सोच है बहुत पॉजिटिव है।
बाबा, जो 2014 का चुनाव हुआ उसमें डेरा का काफ़ी प्रभाव जो है देखने में आया, न सिर्फ लोकसभा चुनाव में बल्कि हरियाणा के जो विधानसभा चुनाव हुए।
जी जी।
तो 2017 में जो पंजाब में चुनाव होंगे, क्या डेरा का अहम रोल रहने वाला है उसमें भी?
जैसे आपने बोला पूरे नॉर्थ में साध संगत बहुत ज़्यादा है और हमने एक साध संगत को बोला था कि आप वोट किसे डालें।
जी। जी।
उन्होंने कहा गुरुजी हमें ज़रूर बताइए। तो हमने कहा जो समाज में रह के समाज का भला करे, नशाबंदी करवाए, कन्या भ्रूण हत्या रोके, सफाई महाअभियान चलाए, तो बहुत सारी चीज़ें हमने बोली थी। उन्होंने उसको लिख लिया और एक एफिडेविट टाइप बना लिया कि इस पे अगर कोई साइन करेगा और इसको अपनाएगा तो हम उनके साथ हैं। हरियाणा, पंजाब, हरियाणा में और दिल्ली में बीजेपी ने उसको अपनाया, उस पर साइन किए, तो साथ संगत उनके साथ रही।
जी।
तो ऐसे हमें लगता है वो चीज़ें और भी उसमें ऐड करेंगे तो आने वाले समय में जिधर भी चुनाव होंगे और उन चीज़ों पे लोग अगर वो साइन करेंगे और उनको अपनाएंगे तो साध संगत उनका साथ देगी।
जी। बाबा, ये भी खबरें आई कि BABA RAM RAHIM जो हैं वो बिग बॉस नाइन में ऑफ़र है आपको, क्या आप, मेरा सीधा सवाल है, क्या उसमें शामिल होंगे आप? उस ऑफ़र को आपने स्वीकार किया है?
जी नहीं, वो लोग आए थे और हमने उनसे कहा कि हमारे पास तो रोज़ाना ही सैकड़ों की तादाद में नशा छोड़ने वाले आते हैं, बीमार लोग आते हैं, क्या हमें रोज़ाना दो तीन घंटे आप दोगे कि हम उनसे मिलें और उनके नशा बंद, क्योंकि वो नए लोग आते हैं, बीमार लोग आते हैं।
जी। जी।
तो उन्होंने कहा गुरुजी सोचेंगे, तो हमने कहा हम भी सोचेंगे, बस बात यहीं रह गई।
उससे आगे बात नहीं बढ़ पाई है?
जी नहीं, उससे आगे बात नहीं बढ़ी।
MSG 3 बनाएंगे आप, क्या आप आप ही की अहम भूमिका रहेगी या फिर बॉलीवुड से भी आप स्टार्स लेंगे MSG 3 में?
जी आ, हमारे पास कई स्क्रिप्ट आई हैं, बॉलीवुड से आई हैं, हॉलीवुड से भी एक आई है और उसमें कॉमेडी फिल्म भी है, एक वॉरियर पे थी जिन्होंने आतंकवाद को ख़त्म किया था, वो हॉलीवुड से आ रही है।
जी जी।
तो ऐसी काफ़ी फिल्मों का ऑफर आ रहा है।
जी।
तो हमने उनसे सिर्फ एक ही बात बोली है कि अश्लीलता ना हो, नग्नता नहीं होनी चाहिए और समाज के लिए मैसेज होना चाहिए, तो हम वो फिल्म करेंगे।
जी।
तो उनका गुरुजी बिल्कुल ऐसा ही होगा। तो उन्होंने गाने का भी बोला, हमने कहा गाएंगे, और हम खुद भी लिख रहे हैं दो फिल्म। तो अब अब देखते तीसरी आती कौन से पर आएगी जरूर।
एक और गाना आप जो इस मूवी से दर्शकों के लिए गुनगुनाना चाहें, जो आपका आपको लगता है कि आपने खुद गाया हो।
जी जी, हमने सारे सॉन्ग ही खुद गाए हैं और एक मेलोडी सॉन्ग आपको इसके इसमें है, वो सुना देते हैं।
जी।
हसीन वादियों में सफर पे हम हैं, आ रहा मजा है, नाचे जम जम है। हसीन वादियों में सफर पे हम हैं, आ रहा मजा है, नाचे जम जम है।
एक गुरु से बॉलीवुड स्टार, क्या क्या फ़र्क नज़र आता है आपको? और अच्छा लगता है क्या एक्टिंग करना, सेटिस्फेक्शन मिलता है कुछ एक अलग से कि आप अलग से कर रहे हैं?
जी, यूथ बड़ा चेंज हो रहा है। MSG 1 को देख के उसमें बहुत ज़्यादा बदलाव आया है अपने देश में, पूरे वर्ल्ड में। तो बड़ा अच्छा लग रहा है कि अगर उनको ये चीज़ पसंद आ रही है तो क्यों ना हम इसके द्वारा उनको मैसेज कंटिन्यू देते रहें, वो चेंज होते रहें, तो हमारा समाज सुधर जाएगा और हमारा देश बहुत तरक्की करेगा।
नशाओं नशा को लेकर ही बाबा पंजाब भी नशा को लेकर बहुत ग्रसित है, ना सिर्फ पंजाब बल्कि कुछ हद तक हरियाणा भी, हिमाचल हिमाचल प्रदेश भी। क्या आपको नहीं लगता कि इसके खिलाफ ना सिर्फ मूवी फिल्म्स बल्कि एक मुहिम भी छेड़े जाने की ज़रूरत है?
जी हाँ, जैसे आपने कहा ये बात सही है कि नशा जो है पंजाब में बहुत है और पूरे देश में कई जगहों पे और भी है। जैसे हमने यारकड़ देखा तमिल में, वहाँ बहुत ज़्यादा था। तो कई एरियाज़ हैं जहाँ नशा बहुत ज़्यादा है और हमें लगता है कि जागृत होना बहुत ज़रूरी है, जागरूक करना बहुत ज़रूरी है। तो सब लोग मिलके अगर कदम उठाएंगे तो ये नशा जल्दी चला जाएगा। हमें लगता है नशे पे पाबंदी हो जाए, क्योंकि किसी भी धर्म में नशा जायज नहीं है। कुरान शरीफ ही ले लीजिए, वो भी कहते हैं शर प्लस आब, शर माने शैतान, आब माने पानी, कि शराब पीना शैतान का पानी है। और ऐसे हमारे हिंदू धर्म, सिख धर्म, ईसाई सभी धर्मों में मना है। तो हमें लगता है अगर नशे पे बैन ही लग जाए और उसकी जगह जड़ी बूटियां हम पैदा करें और पूरी दुनिया को एलोपैथी में डालने के लिए वो जड़ी बूटियों का पाउडर दें, तो शराब से ज्यादा पैसा देश के लिए भी आ सकता है और समाज भी नशे से बच सकता है।
बाबा, अगर मूवीज़ को लेकर बात की जाए, दूसरी मूवी तीसरी मूवी आप सोच रहे हैं, पैसा कहाँ से आता है, फंड कहाँ से आता है? क्या आपके अनुयायी या फिर आपके आश्रम में जो पैसा चढ़ावा आता है उसी से मूवीज़ बनती है या फिर किस तरह से फंड इसके लिए आता है?
आश्रम में कोई चढ़ावा नहीं लिया जाता और हकीकत एंटरटेनमेंट कंपनी है, गुड़गांव के लोग हैं उसमें, हिसार के हैं, पंचकूला और सरसा के।
जी जी जी।
तो इन्होंने एक, एक कंपनी बनाई है और उस कंपनी के द्वारा ही ये फिल्म बनाई जाती है। सपोर्ट हम कर देते हैं क्योंकि हम सारा कार्यभार हमने संभाला हुआ है कि जैसे एडिटिंग है या ये उनके साथ जो मेन एडिटर आते हैं उनके साथ बैठ के उनसे डिस्कशन करना और उनको कहना कि ऐसा ठीक है, तो इस तरह आ, ये सारा पैसा वो लोग लगाते हैं।
जी जी बाबा, यहाँ हमको लेना होगा छोटा सा ब्रेक, आप देखते रहिए Zee MEDIA. ब्रेक के बाद Zee MEDIA में आपका स्वागत है। मेरे साथ हैं BABA RAM RAHIM जी। बाबा, आप जब डेरे के साथ जुड़े तो ये ख्याल आपके मन में कहाँ से आया डेरे के साथ जुड़ने का? शुरू से ये कहा जाएगा।
हम पाँच साल के थे और शायद हमारे नानी माँ थे, वो मस्ताना जी महाराज से जुड़े थे और शास्त्राम जी जो हमारे गुरु उनसे जुड़े थे, तो वो हमें लेके गए।
जी
और हम जब आए तो गुरुजी ने बुलाया कि कहाँ से हैं आप, तो हमारे फादर नंबरदार थे गांव के, तो उन्होंने बताया कि ये फलां जगह के नंबरदार हैं। तो कहते ठीक है। तो हम अगले दिन गुरुमंत्र लेने बैठे तो गुरुजी ने हमें स्पेशल इशारा करके बोला कि पास आके बैठो।
जी।
तो हमने वहाँ गुरुमंत्र लिया और जब गुरुमंत्र लिया तो पता नहीं जैसे कि चुंबक लोहे से खींचती है उस तरह हम खींचते चले गए अपने गुरु, अपने सदगुरु मुर्शिद कामिल से।
जी। जी।
और जब जुड़े उनसे तो भावना यही चली कि अच्छे काम करने हैं तो बस समाज में। तो तभी से घर में भी रहते थे, तो गाड़ी ट्रैक्टर पहले आया, पूरे ज़िले में कुछ ही ट्रैक्टर थे, उनमें हमारा ट्रैक्टर था। फिर गाड़ी आई तो गाड़ियों में भी ऐसे ज़िले में कुछ थी तो वो हमारे पास भी थी।
जी।
तो रात को अगर कोई बीमार भी हो जाता तो हम उसी गाड़ी में बिठाते, हॉस्पिटल छोड़ के आते, कोई पैसा नहीं, चढ़ावा कुछ नहीं लेते थे, बस उनका इलाज करवाना, गरीब का इलाज तक करवाते थे। तो ये कार्य करते रहे।
जी जी
तो ये गुरुजी की ही प्रेरणा थी कि ये सारा कुछ शुरू हुआ।
जी। ये माना जाता है कि आपकी कमान संभालने के बाद दूसरे प्रदेशों में भी डेरा का खूब मान बढ़ा, नाम बढ़ा, इसके पीछे आप क्या वजह मानते हैं?
हमें लगता है इसके पीछे भी गुरुजी के ही वचन है। उन्होंने बोला था कि दिन दुगनी रात चौगुनी नशा छोड़ने वाले आएंगे अगर आप राम नाम गाएंगे और बताएंगे। तो हम उन्हीं के अकॉर्डिंग सत्संगें करनी शुरू की, पूरे इंडिया में सत्संग की, तहसील तहसील जाकर जैसे उन्होंने बताया वैसे हर जगह करते रहे। तो उससे ये हुआ कि नशा जो लोग नशा करके मर रहे थे वो नशा छोड़ते गए और हमसे जुड़ते चले गए।
जी।
तो इस तरह एक डेरे की जो संख्या थी वो बढ़ती गई लोगों की, और उन्होंने आगे जाके और लोगों का नशा छुड़वाया। तो इस तरह तेजी से ये बदलाव आया।
क्या डेरा जो है नशे के खिलाफ ही मुहिम चलाता है या फिर और भी गतिविधियां जो है डेरा की है?
जी हाँ, मेन डेरे में आश्रम में 1948 से जब से आश्रम बना है, तीन मुख्य कार्य जो लोगों के आते छुड़वाई जाती हैं, या यूँ कहें गुरु दक्षिणा में वचन दिए जाते हैं, उनसे लिए जाते हैं वचन कि बुरे कर्म नहीं करेंगे।
जी।
नंबर एक, कोई नशा नहीं करेंगे, शराब नहीं पिएंगे। दूसरा, मांस अंडा नहीं खाएंगे। तीसरा, वैश्यावृत्ति नहीं करेंगे। उसके अलावा 112 कार्य अब तक किए जा रहे हैं मानवता भलाई के। ब्लड डोनेट करना, गरीब के बच्चे को पढ़ाना, वैश्यावृत्ति में लिप्त लड़कियों की शादी करवाना, जिनके एक ही बेटी कुल का कराऊं उस बेटी से वंश चलवाना, और कन्या भ्रूण हत्या रोकना, और जो जिन्हें हिंजड़ा या खुसरा कहा जाता था उसको एक सभ्य नाम दिया गया सुख दुआ समाज, और उनके लिए सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन दी गई और थर्ड जेंडर का दर्जा उनको दिलवाया।
जी।
तो इस तरह लगभग 112 कार्य आश्रम में किए जाते हैं। तो ये पूरा जितने भी लोग हैं साढ़े पाँच करोड़, साढ़े पाँच करोड़, वो जोर शोर से इन कामों में जुटे रहते हैं।
आपके खिलाफ काफ़ी ये कहा जाए कि साजिशें भी हुई, आपके खिलाफ आरोप भी लगे, उन आरोपों के खिलाफ आप क्या बोलते हैं?
हाँ, जैसे हमने पहले बहुत बार बोल चुके हैं, आज भी कि सब मामले कोर्ट में है और हम सत्कार करते हैं कानून का। पर अगर कोई वैसे पर्सनली हमसे पूछता है तो जिन चीज़ों को हम लोगों से छुड़ाया करते थे, ड्रग माफिया ने और कुछ ऐसी शक्तियों ने जो अच्छाई को देखना पसंद नहीं करती, उनने मिलके हमें उलझाया, लेकिन हम फिर भी राम नाम के रास्ते पे चल रहे हैं और चलते रहेंगे।
जी। जी। क्या आप मूवीज़ देखते हैं, पिक्चर देखते हैं?
जी नहीं। हाँ, जैसे बोला कि कभी फुर्सत होती है तो बच्चों के पास जाते हैं, बेटियों के पास, तो वो कुछ देख रहे हैं सीरियल, जब वो कहती है पापा अब आप गुरु नहीं सिर्फ पापा हो, तो जरा हमारे पास बैठ के, तो 10-15 मिनट बैठे, बाकी फिर बातें। तो ऐसे कभी कभार ऐसा होता है, पर ऐसे फिल्म नहीं।
कभी आपने Bollywood के जो सुपरस्टार है अमिताभ बच्चन, महानायक जिनको कहा जाता है, कभी उनकी मूवी या उनके बारे में?
सिर्फ उनकी एक मूवी देखी थी हमने एटी, एटी या 83 के बीच में, और उसका भी कारण था, टूर्नामेंट थे कबड्डी और क्रिकेट का, तो हम टीम गई हुई थी, तो हमारे संगी साथी कहने लगे कि यार आप नशा छोड़ो नशा छोड़ो कहते रहते हो, आप हमारे साथ मूवी क्यों नहीं देखते?
जी। जी। जी।
हम देखते नहीं थे, अगर मूवी देखोगे तो हम नशा छोड़ देंगे।
जी।
हमने कहा चलो, हमने मूवी देखी और उन्होंने नशा छोड़ दिया। तो ये तो जरूर हुआ था, बाकी ऐसा कुछ नहीं था।
बाबा, आजकल राधे माँ जो है काफ़ी चर्चाओं में है, क्या आपको लगता है कि वो राधे माँ जो है वो आस्था का प्रतीक है या फिर जो विवाद उनके साथ जुड़े हैं, आप उन विवादों को कैसे देखते हैं?
हमें, क्योंकि हम फिल्म पोस्ट प्रोडक्शन में लगे हुए थे, हमें ये पता चला, पत्रकार समाज ने ही हमें बताया कि गुरुजी, हमने पूछा आखिर हुआ क्या था, कहने लगे जी एक तो अश्लीलता, दूसरा है कि उन्होंने पैसा करोड़ों हजारों ऐसे करोड़ रुपया कमा रखा है, तो क्या ये सही है? हमने कहा संत का काम होता है समाज को सच के राह पे लेके जाना, नोटों बोटों के चक्कर में नहीं चलाना, किसी से कुछ लेना नहीं, कोई चढ़ावा नहीं, कोई ढोंग नहीं, कोई पाखंड नहीं करना, सिर्फ ईश्वर का नाम बताना और ये बताना कि वो तेरे अंदर रहते, चाहे घर में बैठ के जाप कर कहीं भी कर, वो तुझे मिलेगा। अगर वो ये सब कर रही है तो संत है, अगर इनसे हटके कुछ कर रही हैं तो वो संतों की निशानी नहीं।
आपको क्या लगता है?
क्योंकि हमने अगर जो सुना है, क्योंकि उनकी लाइफ को जानते नहीं कौन है वो, हमें तो पता ही वहां चला कि कोई ऐसा शख्स भी है या ऐसी औरत भी है जिनको ऐसे राधे माँ ऐसा कुछ कहा जाता है, वो भी पत्रकारों से।
जी। जी। जी।
तो हमें लगता है अगर वो ये कार्य कर रहे हैं पाखंडवाद का तो सही नहीं है, और अगर वो ऐसा नहीं करते, सिर्फ डांस है या ऐसी चीजें, वो तो बुल्ले शाह भी नाचा करते थे, हमें लगता है फिर कोई कुछ गलत है।
जी बाबा, एक बार और आ, दर्शक आपसे Love Charger जो आपका हिट सॉन्ग रहा और इस मूवी का एक हिट सॉन्ग जो आपको लगता है आपने गाया है वो सुनना चाहेंगे।
जी, love charger, you are the love charger, you are the love charger, you are the love charger, I am lucky cause you are mine. Oh love charger, you are the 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 love charger. और इस फिल्म में आ, काफ़ी सॉन्ग है जो बच्चों को पसंद है, तो इसमें एक हमें बहुत पसंद है कि जिसमें देश के लिए भी भावना उसमें दर्शाई गई है, तो वो आपकी सेवा बताते हैं सब दर्शकों के लिए।
जी।
M S G the messenger, messenger, M S G the messenger, messenger, country के लिए, सोसाइटी के लिए कर दो चेंज जो हो danger, M S G the messenger, messenger.
बाबा, ये एनर्जी कहाँ से आती है आपको? इतनी एनर्जी जो है, आप इतने सारे रोल जो है एक साथ कर लेते हैं।
आ, हमें लगता है कि आत्मबल ही इसका कारण है, और आत्मबल ईश्वर की भक्ति से हमें मिला, जो लगातार करते रहे। तो हर इंसान के अंदर आत्मबल है, अगर वो थोड़ी सी भक्ति चलते बैठ के लेट के गुनगुनाता रहे तो उसका आत्मबल जाग सकता है और वो बहुत से कार्यों में सक्सेस हो सकता है।
जी, एक आखिरी सवाल, बीजेपी सरकार हरियाणा में है, मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री हैं, आपको क्या लगता है कैसा काम कर रहे हैं और हरियाणा के लोगों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे? आखिरी सवाल आपसे।
हाँ, हमें लगता है वो कार्य कैसा कर रहे हैं, आप लोगों की पैनी निगाह उन पर ज़्यादा रहती है, क्योंकि हम तो फिल्म में थोड़ा आ,
जी, लेकिन क्या उनकी छवि को लेकर अगर बात हो, आ, की जाती है हरियाणा में तो एक ईमानदार मुख्यमंत्री की छवि उनकी ये माना जाता है, आपको क्या लगता
जी बिल्कुल ऐसा हमने सुना है और महसूस किया कि वो ईमानदार हैं और वो लोग जो भ्रष्ट लोग हैं उनको नकेल कसने में लगे हुए हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है समाज के लिए कि अगर ये भ्रष्टाचार मुक्त हो जाए हमारा समाज तो और क्या चाहिए। बाकी वो जिस तरह से कार्य कर रहे हैं हमें लगता है उनको और स्पीड अप होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो अभी भी आ, काबू में नहीं है, पर उसके लिए टाइम भी चाहिए। हमें लगता हो सकता है आने वाले टाइम में वो इसे काबू में कर ले।
है? आखिरी, जनता के लिए, लोगों के लिए, Zee MEDIA के दर्शकों के लिए आपका संदेश आखिरी।
हाँ, Zee MEDIA के दर्शकों के लिए हम यही संदेश देना चाहेंगे कि आप खास करके नौजवानों से हम कनेक्ट में रहते हैं तो हम उनसे बात करेंगे कि आप हताश ना हुआ करें, निराश ना हुआ करें। हाँ, जरा सा आप पढ़ाई में अंक कम आ जाते हैं तो आप नशे की तरफ भागते हैं, रिश्ता बन गया तो टेंशन है, रिश्ता टूट गया तो टेंशन है, आप जरा जरा सी बात की टेंशन लेने लग जाते हैं और इसका कारण है आत्मबल की कमजोरी। तो आत्मबल अगर आदमी के अंदर हो तो वो हारी हुई बाजी जीत जाता है और सुसाइड या इन चीज़ों की तरफ नहीं जाता, नशों की तरफ। आपको कोई प्रॉब्लम आती है, आपको कोई टेंशन आती है, आप थोड़ा समय मेडिटेशन भक्ति के लिए लगा लिया करें, चलते फिरते काम धंधा करते, ना धर्म बदलो, ना भाषा, ना पहनावा, ना पैसा चढ़ाना है, बस उसे गुनगुनाते रहेंगे, यकीन मानिए आप टेंशन फ्री हो जाएंगे और जिंदगी में सक्सेस आपके कदम जरूर चूमेगी। आप सबको आशीर्वाद।
बाबा, Zee MEDIA की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद and wish you all the best for MSG 2।
जी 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 जी, आशीर्वाद, आशीर्वाद।
ये थे BABA RAM RAHIM। आपको हमारी बातचीत इनसे कैसी लगी आप हमको ट्वीट कर सकते हैं S D I N E S H double A पर। आप देखते रहिए Zee MEDIA। नमस्कार।